क्या BJP ज्वाइन कर रहे हैं सर?
अगर ऐसी कोई बात होगी सबसे पहले मैं आप लोगों को ही कहूंगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Amar Ujala मध्यप्रदेश-छत्तीसगढ़। आपके साथ मैं हूं राधा बकोत्रा और बात करेंगे इस समय राजनीतिक भूचाल के बारे में जो इस समय मध्य प्रदेश में नजर आ रही है। दरअसल बता दें कि कमलनाथ अपने बेटे नकुलनाथ के साथ दिल्ली पहुंच गए हैं। अब ऐसे कयास और ऐसे कई सारी जो है चर्चाएं इन दिनों राजनीति सुर्खियों में हो रही है कि कमलनाथ जो है अपने बेटे के साथ BJP में शामिल हो सकते हैं। आखिरकार क्या है ये पूरा प्लान और क्या है इन सारे कयासों के सच्चाई, आइए आज इस वीडियो में जानते हैं। आपका स्वागत करती हूं मैं बहुत-बहुत Amar Ujala मध्यप्रदेश-छत्तीसगढ़ में। दरअसल आपको बता दें कि मध्य प्रदेश की राजनीति में इन दिनों फिर से भूचाल की स्थिति बन गई है। छह दशक से Congress की राजनीति से जुड़े कमलनाथ के BJP में जाने की अटकलें जोरों शोरों से इन दिनों चल रही है। सबकी नजरें इस पर टिकी हुई है। यूं तो मामला कई दिनों से सुर्खियों में है, पर बीते दिनों में BJP के केंद्र नेतृत्व से कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ की मुलाकात की अटकलों के बाद जो है ये मामला गर्मा गया है। शनिवार को अचानक दिल्ली जाने के फैसले से पूरे देश की निगाहें इस घटनाक्रम पर अटक गई है कि आखिरकार क्या होने वाला है। चर्चा तब और तेज हो गई जब नकुलनाथ और उनके समर्थकों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बायो से Congress को हटा दिया। kamalnath bjp में जाएंगे या नहीं ये तो वक्त के साथ ही पता चल पाएगा, लेकिन BJP में जाने पर प्रदेश की राजनीति पर क्या फर्क पड़ेगा, आइए हम उस पर बात करते हैं। कमलनाथ यदि BJP में शामिल होते हैं तो यकीनन प्रदेश Congress के लिए बहुत बड़ा झटका होगा। इसका फायदा BJP को मिलेगा क्योंकि हाल ही में अब लोकसभा चुनाव आने हैं। आखिरकार और आगे बात करें तो कमलनाथ के साथ Congress के कई विधायक और कई बड़े नेता जो है वो BJP का दामन थाम सकते हैं। इससे जो है आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियों में Congress को बड़ा फर्क, अ, जो है वो पड़ता नजर आएगा और BJP जो है यहाँ पर मध्य प्रदेश में BJP को सीधा फायदा होता नजर आ रहा है। वहीं अगर हम Congress की बात करें तो Congress को नए सिरे से जमावट करनी होगी। कहा जा रहा है कि कमलनाथ छिंदवाड़ा से अपने सांसद बेटे नकुलनाथ के साथ BJP में शामिल होने वाले हैं। हालांकि उनके या उनके किसी समर्थक की तरफ से इस बात पर कोई स्पष्टीकरण नहीं आया है। राजनीतिक जो एक्सपर्ट है उनकी माने तो कमलनाथ को BJP में आगामी लोकसभा में जो है मैदान में उतार सकती है। वहीं केंद्र में मंत्री पद से भी ज्यादा उन्हें नवाजा जा सकता है। नकुलनाथ छिंदवाड़ा से ही मैदान में होंगे। कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि कमलनाथ BJP में जाते ही विधायकी से इस्तीफा देंगे और अपनी बहू प्रियानाथ को विधायक बनवा सकते हैं। आगामी लोकसभा चुनाव में क्लीन स्वीप की मंशा लेकर मैदान में खड़ी बीजेपी इसे बेहतर तरीके से जो है वो भुनाएगी। बीजेपी का मिशन 29 भी इससे आसान हो जाएगा। उनके बीजेपी में जाने से Congress को निश्चित ही बड़ा झटका लगेगा। सारी उठापटक के बीच हर कोई ये जानने के लिए जो है बेताब है कि आखिरकार कमलनाथ को क्या जरूरत आन पड़ी कि वो बीजेपी में जाए। इसकी कई वजह है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में Congress ने कमलनाथ के नेतृत्व में चुनाव लड़ा, लेकिन प्रदेश की 230 में से भाजपा ने एक और Congress ने छियासठ और भारत आदिवासी पार्टी ने एक सीट जीती। Congress ने विधानसभा चुनावों में जो है हार का ठिकरा कमलनाथ पर फोड़ दिया। उन्हें इसके लिए जिम्मेदार ठहराया गया। अन्य नेताओं ने भी उन्हें अलग थलग कर दिया। इसके बाद Congress ने एकाएक अपना प्रदेश अध्यक्ष जो है वो बदल दिया। राहुल गांधी के करीबी रहे जीतू पटवारी को मध्य प्रदेश Congress की बागडोर जो है वो उन्हें सौंप दी गई और उन्हें प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया, यानी कि पीसीसी चीफ जीतू पटवारी को बना दिया गया। इसके बाद कहा जा रहा था कि कमलनाथ राज्यसभा का चुनाव लड़कर केंद्रीय राजनीति का सीधा हिस्सा बन सकते हैं, लेकिन यहां पर भी कुछ और ही तस्वीरें सामने आई। पार्टी ने दिग्विजय सिंह के समर्थक अशोक सिंह को राज्यसभा का उम्मीदवार बना दिया। कुल मिलाकर जो है देखा जाने लगा कि कमलनाथ को मध्य प्रदेश के नए नेतृत्व ने एक तरफ से जो है दरकिनार कर दिया और उनसे जो है खफा रहने लगी केंद्र नेतृत्व, जिसके बाद ये अटकलें और भी ज्यादा तेज हो गई कि कमलनाथ ने इन्हीं सब कारणों के कारण जो है वो बीजेपी में जा सकते हैं। अब कमलनाथ बीजेपी में जाएंगे या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन इस रिपोर्ट पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए बने रहे Amar Ujala मध्यप्रदेश-छत्तीसगढ़ के साथ।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।